वाँ क्या बात है रात तो कमजोट पड़ जा रहा है थी नहीं पा रहा है यह डीशन पूरे दम लगाते रहे हैं क्या बात है जब कोई गिफ आता है उसमें ये वाला पैकेट ये वाला पणुपनि ये वाला प्लिथिन जब लेकिन यह लोग उसी पन्नी के चकर में रहते हैं सोचते हैं कम मुझा लेने का मुझा मिल जाए वा क्या बात आपको मैं एक सर्प्राइजिंग गिप्ट दिखाने वाला हो जो इस्पेसली एम सलूशन के नाम से आया हुआ है जैसा कि आप आप जानते हैं सलूशन नाम का मेरा यूटूब चैनल है और अलोशन नाम का प्लेश्टोर पर अप्लिकेशन भी है तो एमसलूशन अप्लिकेशन पर जो लोगों है उस लोगों को यूज करके बहुत सारा गिप्ट आइटम बना करके मेरे लिए भीजा गया किसके दोरा बहुत अच्छे से लिखा हुआ है तो क्या-क्या गिप्ट आइटम में है बहुत बड़ा यह डबा दिख रहा है इतना बड़ा डबा इसे लगणा जिसे दस किलो का हो ठीक है तो काफी चीजे इसके अंदर है मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगा और आप लोग देखिए औ कमेंट करके बतायेगा कि कितना सांदार है यह इंट జेक है तो चलی इसको खोलते हैं अब बाक्स को करते हैं आप लोगों के सामने ब्लेट जवपन करते मेरे पास अन बाक्सिं वाला नाइफ नहीं तो आप लोग यह मस समझना कि इस अरजी भूलेड यूज क्यों कर रहे हैं ठीक है चलिए इसको खोलते हैं और निकालते हैं इसके अंदर क्या-क्या है इधर से भी है सबसे पहले मैं यह वाला छोटा पैकिट निकालता हूं कि छोटा पैकिट हो सकता है कि यह बड़ा धमा का हो तो इसको पहले हम किनारे करते हैं और इस छोटे पैकिट के अंदर की चीजें निकालते हैं क्या-क्या है इसके अंदर अरे वाह क्या बात है यह देखिए एक दो तीन वाह और काफी यह मजबूत भी ऐसा नहीं मैं इसे लग रहा कि इसमें ग्लास लगा हुआ सीशा लगा हुआ यह उचकने वाला और इसका कलर जाने वाला टंसर नहीं है है देख सकते हैं कितना ज्यादा मजबूत है यह पतला भले है लेकिन काफी मजबूत है तो यह मुझे लगता है कि आप इस वगएरे में लगाने के लिए हैं तीन पीस आया हुआ है अब इसको मैं यहां पर रखता हूं अब अगला आइटम निकालते हैं अगला आइटम है हो सकता है कि यह मुझे लग रहा कि डायरी है देखते हैं क्या है स्टेंदर यास वाव क्या बात है यह देखिए इस पेसली डायरी एम सलूशन लिखा हुआ इस पर नीचे बकाइदा मेरा नाम भी लिखा है और बहुत ही खुशुरत बैग्गराउंड फोटो का जैसा है वैसा ही बैग्गराउंड यहां डायरी का भी है डायरी के पन्ने एकदम बिल्कुल साप्ट है और इसका कभर भी एकदम जैसे लग रहे हैं माखमल हाथ इस पर रखने से एकदम फिसल ला है ऐसे लगता कि पर किनारे रख देता हूं से कंड़ आइटम है थर्ड आइटम क्या है थर्ड आइटम में यह सब भी अभी इसका भी कमाल अमारे बच्चे दिखाएंगे आपको कि यह क्यों दिया है उन लोगोंने इसका मैं एक मजा किया कमाल आपको दिखाउंगा अब यह बड़ा वाला बॉक्स निकालते हैं बड़ा वाला बॉक्स लगता है कि खोलना पड़ेगा इस इसके अंदर क्या है वाओ इसके अंदर देखिए तो काफी वजया नहार आधा किलो का होगा या तो कम कम से कम 300 गराम का होगा यह कप यह भी टन टन वाला है तो कफी मजबूत है यह कप और इस पर देखिए एंसलोसण का लोगो लगा हुआ है अब पुरा साइनिंग है पुरा गजब की साइनिंग है और मुझे लगता है कि इसमें देखिए एक बार एंसलोसन का लोगो यहां दिख रहा है अगर मैं ऐसे पीता हूं तो सामने वालों को भी दिखाई देगा इसमें अगर पीया हूं अभी एक और आइटम है यह हुआ तीसरा आइटम है और यह चौथा आइटम इसको भी ओपन करते हैं यह हमारा चौथा आइटम यह मुझे लगता कपड़ा ही है इसको मैं आपको दिखाता हूं यह क्या तीज है कितना साफ्ट कपड़ा है मस्त है गर्मियों में पहनने लाइक तो घौजब का कपड़ा है और ठंडी की शुरुवात में जैसे मलने यह नवंबर तक तो अराम से इसको पहनी सकते हैं फिर फरवरी से पहनना इसका स्टार्ट हो जाएगा और यह देखिए इस पर भी एम सलू इधर भी यह इसका फ्रंट फ्रंट पर छोटा है थोड़ा सा यह पृंट और बैक पर थोड़ा बड़ा है तो काफी अच्छा ये कुल आइटम एक दू तीन चार आइटम मुझे के तोर पर आया हुआ है और यह बिल्कुल फ्री है मैंने इसके लिए कोई भी पैसा नहीं करें दिया है पस क्लासफ प्लस कंपने से मैंने एपनерм सन एक बनाए जब बन वाया ठाहए और बिभ्यों sih ग्लाइब कोई प्रचार में मुझे फ्लाइब कर रहा है तो बहुत अच्छा लगा मुझे यह गिंगर आप लोग roar कि बताइएगा कि यह गिफ्ट कैसा है खर है तो मेरे लिए लेकिन आप लोग भी वहाँ से जज कर सकते हैं कि गिफ्ट की क्वालिटी किस तरह की है और कैसा है ठीक है यह कमाल यह कमाल देखिए वाह यह करतार है क्या बात है राज तो कम जोट पड़ जा रहा है थी नहीं पा र आता है कि जब कोई गिफ्ट आता है उसमें यह वाहला पैकेट यह वाला पड़न về यह वाला पालिथीन जब निकलता है तो यह लोग पोब ल svp